जय हिंद, welcome to Augastu Learning. और आज हम लोग Current Affairs Today की एक नई श्रृंखला के साथ यहाँ पे उपस्थित हुए हैं जिसका नाम है अग्निपथ योजना। आपको बता दें कि अब सी आर पी एफ जैसी भर्तियों के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा और मानव संसाधन विकास मंत्री के द्वारा यहाँ पे बहुत सारी बातें जो यहाँ पर की गई हैं, उसमें डिफेंस को लेकर के बहुत सारी चीज़ें हैं कि अब नए नए परिवर्तन आ रहे हैं और उन परिवर्तनों में क्या क्या अंतर दिखाई दे रहे हैं, उन सभी बातों की परिचर्चा आज हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो हमारे देश में जो सेना में भर्तियों का दौर रहा है या जो सी आर पी एफ के जवान रहे हैं, तो अब उसमें क्या क्या बदलाव किए जा रहे हैं, उन सभी बातों की परिचर्चा आज यहाँ पर होनी है। तो उसी क्रम में ये अग्निपथ योजना की जो बातें अभी आ रही हैं, तो अगले चार वर्षों में या इस वर्ष से जो चीजें लागू हो रही हैं वो क्या अंतर है, उन सभी की परिचर्चा हम लोग करेंगे। तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा अग्निपथ योजना की घोषणा के संदर्भ में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इस योजना में चार वर्ष पूरा करने वाले अग्रवीरों को सी ए पी एफ और असम राइफल्स में भर्ती में प्राथमिकता देने का निर्णय लिया है। अभी आपको बता दें कि जो सी पी एफ था उसको ही अब सी ए पी एफ बोला जाता है। पहले यहाँ पे इसको सी पी एफ जो असिस्टेंट कमांडेंट होते थे उस रैंक की भर्ती के लिए यू पी एस सी परीक्षा कंडक्ट कराई जाती थी। तो यहाँ पे और इसी के क्रम में जो एस एस सी के माध्यम से परीक्षा होती थी वो सी सी पी ओ कहलाती थी। तो यहाँ पे जो सी पी एफ है इसकी भर्ती के लिए और असम राइफल्स की भर्ती में अब ये प्राथमिकता देने का प्रावधान कर दिया गया है। अग्निपथ योजना युवाओं के उज्जवल भविष्य के लिए नरेंद्र मोदी जी द्वारा एक दूरदर्शी और स्वागत योग्य निर्णय है। इसी संदर्भ में आज गृह मंत्रालय ने इस योजना में चार वर्ष पूरा करने वाले अग्रवीरों के सी ए पी एफ और असम राइफल्स में भर्ती में प्राथमिकता देने का निर्णय लिया है। तो अब सी ए पी एफ और असम राइफल्स में अब ये डायरेक्ट भर्तियां होंगी। संबंधित सेवा अधिनियमों के तहत चार साल के लिए अग्निवीरों को नामांकित किया जाएगा। तीन सेवाओं में लागू जोखिम और कठिनाई भत्ते तथा आकर्षक मासिक पैकेज से ये संबंधित होगा। चार साल की कार्यविधि पूरी होने पर अग्निवीरों को एक मुफ्त सेवा निधि पैकेज का भी भुगतान किया जाएगा। इसी क्रम में इस साल छियालीस हजार अग्निवीरों की भर्ती की जाएगी। ये दो हज़ार बाईस की बात की जा रही है। भर्ती रैलियां नब्बे दिनों में शुरू होंगी। भविष्य की चुनौतियों का सामना करने के लिए सशस्त्र बलों के पास एक युवा फिटर विविध प्रोफाइल होगा और इसी क्रम में ये भर्तियां की जाती रहेंगी। अग्निपथ योजना में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आज भारतीय युवाओं के लिए सशस्त्र बलों में सेवा के लिए एक आकर्षक भर्ती योजना की मंजूरी दे दी है। इसी योजना को अग्निपथ कहा जाता है और इस योजना के तहत चुने गए युवाओं को अग्निवीर कहा जाएगा।
मतलब इस योजना में अब जो भी लोग चुने जाएंगे, वो चाहे सी ए पी एफ हो या आपका असम राइफल्स हो, तो इस योजना में जो भी व्यक्ति शामिल होगा उसको अब क्या कहा जाएगा, अग्रवीर कहा जाएगा। अग्निपथ देशभक्त और प्रेरित युवाओं को चार साल की अवधि के लिए सशस्त्र बलों में सेवा करने की एक अनुमति देता है। अब इसके लिए देश के युवा तैयार हो जाएं, क्योंकि चार वर्ष की भर्ती के लिए इनका कार्यक्रम शुरू हो चुका है और दो हज़ार बाईस में छियालीस हजार भर्तियां होने वाली हैं। अग्निपथ योजना सशस्त्र बलों के युवा प्रोफाइल के सक्षम करने के लिए डिजाइन की गई है। यह उन युवाओं को अवसर प्रदान करेगा जो समाज से युवा प्रतिभाओं को आकर्षित करके वर्दी धारण करने के लिए इच्छुक हो सकते हैं, जो समकालीन तकनीकी प्रवृत्तियों के अनुरूप है और समाज में कुशल, अनुशासित और प्रेरित जनशक्ति की पूर्ति करते हैं। तो अब ऐसे युवा जो अभी तक भर्तियां नहीं ले पाए हैं उनके लिए भी एक सुनहरा अवसर है कि वो इस अग्निपथ योजना में शामिल हो और अग्रवीर कहलाएं। जैसा कि सशस्त्र बलों के लिए या सशस्त्र बलों के युवा प्रोफाइल को बढ़ाएगा, जोश और जज्बा का एक नया संसाधन प्रदान करेगा, साथ ही एक साथ एक अधिक तकनीकी जानकार सशस्त्र बलों की दिशा में एक परिवर्तनकारी बदलाव लाएगा जो वास्तव में समय की आवश्यकता है। यह परिकल्पना की गई है कि इस योजना के कार्यान्वयन से भारतीय सशस्त्र बलों की औसत आयु लगभग चार से पांच वर्ष कम हो जाएगी। तो ऐसी ये संभावना जताई जा रही है, क्योंकि इसी के आधार पर ये भर्तियां होनी है। अग्निपथ योजना में इनको भी शामिल किया गया है। आत्म अनुशासन, परिश्रम और ध्यान की गहरी समझ के साथ अत्यधिक प्रेरित युवाओं के संचार से राष्ट्रीय को अत्यधिक लाभ होता है, जो पर्याप्त रूप से कुशल होंगे और अन्य क्षेत्रों में योगदान करने में सक्षम होंगे। राष्ट्र, समाज और राष्ट्र के युवाओं के लिए एक अल्पकालिक सैन्य सेवा के लाभांश बहुत अधिक हैं। इसमें देशभक्ति की भावना, टीम वर्क, शारीरिक फिटनेस में वृद्धि, देशों के प्रति निष्ठा और बाहरी खतरों, आंतरिक खतरों और प्राकृतिक आपदाओं के समय राष्ट्रीय सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए प्रशिक्षित कर्मियों की उपलब्धता भी शामिल है। तो ये जो निर्णय लिया गया है, यहाँ पे भारत की रक्षा और सुरक्षा दोनों को ध्यान में रखा गया है कि आगे चल के जो भी अग्रवीर होंगे उनको आगे का कौन सा निर्णय लेना है। यह तीनों सेनाओं की मानव संसाधन नीति में एक नए युग की शुरुआत करने के जैसा है। सरकार द्वारा शुरू किया गया एक प्रमुख रक्षा नीति सुधार भी है। नीति जो तत्काल प्रभाव से लागू होती है, इसके बाद तीनों सेवाओं में नामांकन के लिए भी नियंत्रित की रहेगी। तो ये बातें यहाँ पे शामिल हो गई हैं। राष्ट्र की सेवा की इस अवधि के दौरान अग्रवीरों को विभिन्न सैन्य कुशल अनुभव, अनुशासन, शारीरिक फिटनेस, नेतृत्व गुण, साहस और देशभक्ति प्रदान की जाएगी।
चार साल के इस कार्यकाल के बाद, मतलब अब अगर आप किसी व्यक्ति का अग्निवीर में सिलेक्शन हो गया है तो चार साल की अवधि अगर उसने पूरी कर ली है, को नागरिक समाज में शामिल किया जाएगा, जहां वे राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया में अत्यधिक योगदान दे सकते हैं। प्रत्येक अग्रवीर द्वारा प्राप्त कौशल को उनके अद्वितीय बायोडाटा के हिस्सा बनाने के लिए एक प्रमाण पत्र में मान्यता दी जाएगी। तो ये भी ये क्रम इसमें भी शामिल कर लिया गया है कि चार साल अवधि के दौरान उनको सिविल नजरिए से भी देखा जाएगा और उसका एक प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। अग्रवीर अपनी युवावस्था में चार साल का कार्यकाल पूरा होने पर पेशेवर और व्यक्तिगत रूप से भी खुद को बेहतर बनाने के एहसास के साथ परिपक्व और आत्म अनुशासित होंगे। अग्रवीरों के कार्यकाल के बाद नागरिक दुनिया में उनकी प्रगति के लिए जो रास्ते और अवसर खुलेंगे वे निश्चित रूप से राष्ट्र निर्माण की दिशा में काफी योगदान देंगे और लाभदायक होंगे। इसके अलावा लगभग ग्यारह दशमलव सात एक लाख रुपए की सेवा निधि अग्रवीरों को वित्तीय दबाव के बिना अपने भविष्य के सपनों को आगे बढ़ाने में मदद करेगी। तो ये जो सेवा लाभ दिया जा रहा है वो करीब करीब मान के चलिए कि पौने बारह लाख के आसपास का है। ये सेवा निधि होगी जो अग्रवीरों को वित्तीय दबाव के लिए, मतलब अगर उनका चार साल का वर्क पूरा हो जाता है तो उसके बाद इतने पैसे उनको दे दिए जाएंगे, जो आत्म तौर पर समाज के आर्थिक रूप से वंचित तबके के युवाओं के लिए भी होता है। तो यहाँ पे उनकी रक्षा सुरक्षा के साथ साथ देश में जो भी संकल्प लिया गया है या जो हमारे रक्षा मंत्री ने जो बातें बताई हैं या हमारे मानव संसाधन विकास मंत्री की तरफ से जो भी सेवाएं आई हैं, मोदी जी द्वारा जो भी चीज़ें बताई गई हैं, उनमें ये सारी चीज़ें अग्रवीरों के लिए शामिल हैं और चार वर्ष की सेवा के बाद ये लाभ उनको सीधे मिलने लगेगा। सशस्त्र बलों में नियमित संवर्ग के रूप में नामांकन के लिए चुने गए व्यक्तियों को न्यूनतम पंद्रह वर्षों की अतिरिक्त सेवा अवधि के लिए सेवा करने की आवश्यकता होगी और भारतीय सेना में जूनियर कमीशन्ड अधिकारियों, अन्य रैंकों, भारतीय नौसेना और भारतीय वायुसेना में उनके समकक्ष और समय समय पर संशोधित भारतीय वायुसेना में नामांकित गैर लड़ाकू सेवा मौजूदा नियमों और शर्तों के द्वारा शासित होंगे। तो ये बातें agneepath योजना को लेकर के की जा रही हैं और इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए यह योजना सशस्त्र बलों में युवा और अनुभवी कर्मियों के बीच एक अच्छा संतुलन सुनिश्चित करने और अधिक युवा और तकनीकी रूप से युद्ध लड़ने वाले बल को भी बढ़ावा देगी। तो यहाँ पे हमारी देश की रक्षा भी हो रही है, अग्रवीरों की भर्तियां भी हो रही हैं, चार साल के बाद उनको पैसे भी मिल रहे हैं और समाज में एक अच्छा योगदान भी करेंगे। इसके लाभ देख लेते हैं। सशस्त्र बलों की भर्ती नीति में परिवर्तनकारी सुधार जो है, युवाओं को देश की सेवा करने में, राष्ट्र निर्माण में योगदान देने का एक अनूठा अवसर भी मिल रहा है। इसी में तीसरा, सशस्त्र बलों की प्रोफाइल युवा और ऊर्जावान बनाएगा। चौथा, अग्रवीरों के लिए आकर्षक वित्तीय भी पैकेज हमने आपको क्या बताया, ग्यारह दशमलव सात एक लाख के आसपास का यह पैकेज है। अग्रवीरों के लिए सर्वोत्तम संस्थानों में प्रशिक्षण लेने और उनके कुशल और योग्यता को बढ़ाने का भी अवसर मिलेगा। नंबर सिक्स, सभ्य समाज में सैन्य लोकाचार के आधार अनुशासित और कुशल युवाओं की उपलब्धता है। समाज में लौटने वालों के लिए पर्याप्त पुनः रोजगार के अवसर जो युवाओं के रोल मॉडल के रूप में भी उभर सकते हैं, इसकी भी व्यवस्था की गई है। अग्निपथ की अगर हम नियम और शर्तों की बात कर लेते हैं तो अग्निपथ योजना के तहत अग्निवीरों को चार साल की अवधि के लिए संबंधित सेवा अधिनियमों के तहत बलों में नामांकित किया जाएगा। वे सशस्त्र बलों में एक अलग रैंक बनाएंगे जो किसी मौजूदा रैंक से अलग होगी। सशस्त्र बलों के द्वारा समय समय पर घोषित की गई संगठनात्मक आवश्यकता और नीतियों के आधार पर चार साल की सेवा पूरी होने पर अग्निवीरों को सशस्त्र बलों में अस्थायी नामांकन के लिए आवेदन करने का अवसर प्रदान किया जाएगा और इन आवेदनों पर उनकी चार साल की कार्यक्रम के दौरान प्रदर्शन सहित उद्देश्य मानदंडों के आधार पर केंद्रीकृत तरीकों से विचार किया जाएगा और प्रत्येक विशिष्ट बैच के पच्चीस प्रतिशत से सशस्त्र बलों के नियमित कैडर में भी नामांकित किया जाएगा। विस्तृत दिशा निर्देश अलग से जारी किए जाएंगे। ये बातें यहाँ पे बता दी गई हैं क्योंकि ये बातें अब हमारे सीधे रक्षा से जुड़ी हुई हैं और यहाँ के अग्रवीरों के सिलेक्शन से जुड़ी हुई हैं। सभी तीनों सेनाओं के लिए एक ऑनलाइन केंद्रीकृत प्रणाली के माध्यम से नामांकन किया जाएगा, जिसमें विशेष रैलियों और मान्यता प्राप्त तकनीकी संस्थाओं जैसे औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों, राष्ट्रीय कौशल्य योग्यता संरचना से कैंपस साक्षात्कार भी इसमें शामिल किया जाएगा। नामांकन ऑल इंडिया ऑल क्लास, इस चीज को यहां से ध्यान दीजिए क्योंकि इस बार की जो छियालीस हजार की भर्तियां होने वाली हैं अग्निवीरों की, वो इसी माध्यम से की जाएंगी। तो ऑल इंडिया ऑल क्लास के आधार पर होगा। पात्र आयु साढ़े सत्रह साल से इक्कीस वर्ष, ये भी इसके वर्ष की अवधि भी देख लीजिए, साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष के बीच में अग्निवीरों की भर्ती का यह संचालन हो रहा है। अग्निवीर सशस्त्र बलों में नामांकन के लिए निर्धारित चिकित्सा पात्रता शर्तों को पूरा करेंगे, जैसा कि संबंधित श्रेणियों कार्यों पर लागू होता है। विभिन्न श्रेणियों में नामांकन के लिए अग्निवीरों की शैक्षिक योग्यता यथावत रहेगी। उदाहरण के लिए जनरल ड्यूटी, जिसे हम जी डी कहते हैं, सैनिक में प्रवेश के लिए शैक्षणिक योग्यता कक्षा दस है, क्लास टेंथ। तो यहाँ पे जो बातें हमारी योग्यता को लेकर के हैं, तो अग्निवीरों की शैक्षिक योग्यता यथावत रहेगी, इस योग्यता में कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। आयु की बात कर लेते हैं, साढ़े सत्रह साल से इक्कीस वर्ष के बीच में होनी है और इनका जो पूरा कार्यकाल होगा वो चार साल का होगा। रिटायरमेंट के बाद अगर बात की जाए तो पौने बारह लाख के आसपास का इनका हिसाब किताब बन रहा है। तो ये बातें जो बताई गई हैं अभी अग्निपथ योजना से संबंधित हैं और इस साल की जो भर्तियां हैं करीब छियालीस हजार के संदर्भ में होने वाली हैं और जल्द ही अगले तीन चार महीने में ये कार्यक्रम स्टार्ट हो जाएगा। तो आज के Current Affairs Today की श्रृंखला में यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में नए तथ्य और नए विश्लेषणों के साथ। तब तक के लिए Augastu Learning की तरफ से जय हिंद, जय भारत।